हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? भाई सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगा कि जो लोग मुझे कहते हैं कि आप लोग मुझे पढ़ाई से डिस्ट्रैक्ट करते हैं, हमें पढ़ने नहीं देते, तो उनके लिए मैं कहना चाहूँगा कि यार देखिए, मैं अपने किसी भी वीडियो में ये आपसे नहीं कहा हूँ कि आप लोग अपनी पढ़ाई लिखाई छोड़ दीजिए क्योंकि एग्जाम नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे आप ऊपर देख सकते हो प्लेलिस्ट में जा करके कि जितने भी वीडियो बने हैं उसमें मैंने किसी भी वीडियो में आपसे नहीं कहा कि भाई आप लोग मत पढ़िए, ठीक है। मैंने सारे वीडियो में कहा है कि आप लोग अपनी पढ़ाई जारी रखिए, जिस सीरियसनेस के साथ, जिस कंसंट्रेशन के साथ आप लोग पढ़ रहे थे उसको बनाए रखिए, ठीक है। और मैं क्या करता हूं, मैं आपको सिर्फ और सिर्फ न्यूज़ देता हूं कि क्या होने वाला है या क्या हो सकता है, ठीक है। बाकी आपका काम है पढ़ाई करना, वो आप अच्छे से करिए, ठीक है। बाकी जो लेटेस्ट अपडेट है वो मैं देता हूं। तो ये तो हो गई बात एक, पहली बात। अब आज की वीडियो में क्या है, आज की वीडियो खास है क्योंकि आज आपके लिए एक खुशखबरी भी है, आपके लिए क्या पूरे देश के लिए खुशखबरी है, और साथ में कुछ बातें हैं जो आपके एग्जाम से रिलेटेड हैं, ठीक है। तो बारी बारी से सारी बात करेंगे और बिल्कुल पूरे प्रूफ के साथ बात करेंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले खुशखबरी को देख लेते हैं कि क्या खुशखबरी है। तो खुशखबरी ये है कि भाई जो कोविड की वैक्सीन है वो तकरीबन अक्टूबर महीने में आ जाएगी, ठीक है। लेकिन इतनी भी खुशी होने वाली बात नहीं है क्योंकि अक्टूबर महीने में आ तो जाएगी, लेकिन सबसे पहले ये वैक्सीन जो है वो रूस में ही आएगी क्योंकि रूस इसे बना रहा है। और रूस ने ये दावा किया कि अक्टूबर महीने में ये वैक्सीन हम हंड्रेड परसेंट से ले आ देंगे और सबसे पहले जो वैक्सीनेशन किया जाएगा वो डॉक्टर्स और टीचर्स का किया जाएगा, उसके बाद ये दूसरे कंट्रीज में जाएगी। तो कहने का मतलब ये कि जो वैक्सीन है वो तो अक्टूबर में आ जाएगी सबसे पहले रूस की तरफ से, और उसके बाद जो ब्रिटेन है या फिर अमेरिका है उनकी वैक्सीन या तो दिसंबर में आएगी या फिर अगले साल यानी कि दो हज़ार इक्कीस में आएगी, ठीक है। तो कहने का मतलब कि सितंबर महीने तक कोई भी वैक्सीन नहीं आने वाली है इंडिया में या कोई भी दवा नहीं आने वाली है। तो अगस्त में जो लोग सोच रहे होंगे कि कोई वैक्सीन आ जाएगी तो उनके लिए मैं कहना चाहूंगा कि कोई वैक्सीन नहीं आ रही है, और इस चक्कर में ना पड़े कि वैक्सीन आ जाएगी और सब कुछ ठीक हो जाएगा बहुत जल्दी। अभी इसमें काफी ज्यादा टाइम लगने वाला है, अक्टूबर से पहले तो कुछ भी नहीं होगा इस बारे में, ठीक है। तो ये पहली बात थी। लेकिन खुशखबरी यह है कि वैक्सीन बन रही है, बन चुकी है बल्कि, और बस उसको लॉन्च होना बाकी है। अक्टूबर महीने में आ जाएगी, उसके बाद हम उम्मीद कर सकते हैं कि सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा दो तीन महीने के बाद, ठीक है। अब बढ़ते हैं अपने पॉइंट्स की तरफ। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले आप लोग इधर देख सकते हो कि आ, क्या हो रहा है कि आज जो है सबसे ज्यादा रिकॉर्ड्स बनाया है इंडिया ने कोविड के मामले में, ठीक है। लगभग सत्तावन हजार से ज्यादा केसेस आ चुके हैं एक दिन में। तो मैं पहले ही बता चुका हूं आपको कि केसेस तो बढ़ेंगे ही, कभी ऐसा नहीं होता कि केसेस डिक्रीज कर रहे हैं, लगातार केसेस बढ़ रहे हैं। और अभी एक महीना है आपके पास, आपका पेपर सितंबर में होना है, अगस्त भर में हो सकता है कि ये केस अभी सत्तावन हजार है, बढ़ करके नब्बे से एक लाख तक पहुंच जाए, नब्बे हजार से एक लाख केस पर डे पहुंच जाए, तो क्या आप बताइए उस कंडीशन में आप एग्जाम देने जाओगे? क्या आपके घर वाले उस कंडीशन में आपको एग्जाम देने के लिए भेजेंगे या नहीं? ईमानदारी से बताइएगा, ठीक है। साथ में आप मौत का आंकड़ा भी देख सकते हैं, छत्तीस हजार से ज्यादा मौतें हो चुकी हैं। तो इन सबको देखते हुए कहीं ना कहीं बहुत डर सा भी लग रहा है कि क्या होगा आगे, ठीक है, क्योंकि मौत के आंकड़े में भी इंडिया पांचवें स्थान पे आ गया है, इतनी मौतें हो चुकी हैं तो काफी ज्यादा है और सच में काफी ज्यादा चिंतापूर्ण बात तो ये है ही, ठीक है। और फिर अब आप इधर भी देख सकते हो कि ये यूपी के एक मंत्री हैं, इनका निधन हो गया है कोविड की वजह से, इनकी मौत हो गई है। तो जब गवर्नमेंट अपने लोगों को ही सेव नहीं कर पा रही, जो मंत्री हैं उनके पास इतना पैसा है फिर भी वो अपने आप को सेव नहीं कर पा रहे हैं, तो हम जैसे लोगों के बारे में सोचिए, जो कॉमन लोग हैं उनके स्वास्थ्य के साथ क्या होगा। उनको तो उतनी अच्छी मेडिकल फैसिलिटी भी नहीं दी जाती है, फिर भी आ, क्या होगा अगर उनको कोविड हो जाएगा। तो ये अपने आप में सोचने वाली बात है। कल को आप एग्जाम देने जाएं और आपके घर में से किसी को हो जाए कोविड और वो अस्पताल में जाए और फिर तो मतलब सच में बहुत डरने वाली बात है। और साथ में आप ये भी देख लीजिए कि ये जो आंकड़े हैं मौत के वो सरकारी आंकड़े हैं, ठीक है। बहुत से ऐसे लोग हैं जो हॉस्पिटल जाते ही नहीं हैं डर के वजह से, क्योंकि उनको लगता है कि जब वो इन्फॉर्म करेंगे हॉस्पिटल में तो वहाँ से जो लोग आएंगे वो उनको ले जाएंगे गाड़ी में ले जाएंगे, फिर अगल बगल के लोग देखेंगे, उनकी सामाजिक जो स्टेटस है वो थोड़ी डाउन हो जाएगी। तो इस चक्कर से, इन सब डर की वजह से स्पेशली जो गांव की तरफ रहते हैं वो लोग हॉस्पिटल में इन्फॉर्म ही नहीं करते कि उनको कोविड है और उनकी मौत हो जाती है। तो मतलब कि आ, हम कह सकते हैं कि मौत का आंकड़ा काफ़ी ज़्यादा है इंडिया में, और ये तो सिर्फ सरकारी हैं, कागजों पे हैं, ठीक है। तो ऐसे हालात में मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि आप लोग एग्जाम देने जाएं, ठीक है। और साथ में मैं ये भी कहना चाहूँगा कि सरकार जो है इस पे थोड़ा सा एक्शन ले। अभी तक वो खामोश बैठी हुई है, बच्चे परेशान हो रहे हैं, तो उनको कुछ इन्फॉर्म करे कि किस तरीके से वो पेपर बना पेपर कराएगी ताकि किसी को कोई भी प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। ये तो दो बात हो गई। अब आप एक और बात देखिए, यहाँ पे आप देख सकते हो कि एन डी टी वी ने और एक मैगजीन है हेल्थ मैगजीन, उसने भी आ, ये आ, जो आवाज़ है आपकी वो उठानी शुरू कर दी। उसने भी कहा कि बच्चे अब परेशान हो रहे हैं और सोशल मीडिया पे लगातार इस बात को कर रहे हैं कि जो आ, इस सिचुएशन बनी हुई है कोरोना की वजह से, उसमें वो पेपर नहीं देंगे और पेपर को आगे postpone होना चाहिए, ठीक है। तो एन डी टी वी भी आपके सपोर्ट में आ गया है जहां तक है दिख रहा है। तो आप लोग भी अब ज़्यादा से ज़्यादा ट्विटर का इस्तेमाल करिए और ईमेल्स ज़्यादा से ज़्यादा सरकार तक भेजिए ताकि वो आपकी आवाज़ सुन सके। और जैसे जुलाई में आप लोग कर रहे थे, काफ़ी ज़्यादा ट्वीट और लगातार टैग और पोस्ट कर रहे थे, वो काम आप फिर से कर दीजिए अगर आप सच में चाहते हैं कि पेपर ना हो, ठीक है।
या तो ये काम करिए या फिर सरकार से ये पूछिए कि आप पेपर कैसे कराओगे, हमें उसका पूरी की पूरी जानकारी दीजिए, ताकि जब आप उसमें जो भी चेंजेस हों वो आप लोग अपने जो डिसीजन है उसको दे करके उसको करवा सके, ताकि बिल्कुल भी सहूलियत के साथ पेपर हो सके और कोई भी वहाँ पे रिस्क वाली बात ना हो। ठीक है, करिए और साथ में सरकार को ये डिसीजन लेने में भी मदद करिए। अगर आप चाहते हैं पेपर हो कि किस तरीके से पेपर करवाया जाए, उनको लगातार ईमेल करके बताइए, अपने सुझाव उनको दीजिए, सजेशंस दीजिए, ताकि अच्छे से अच्छा डिसीजन निकल करके सामने आ सके। तो देखिए, अगर मैं सच कहूँ तो मैं भी चाहता हूँ पेपर हो और जो आपके ऊपर प्रेशर है, पढ़ाई लिखाई का जो टेंशन आपके ऊपर चल रहा है वो एकदम खत्म हो जाए। लेकिन मैं ये भी चाहता हूँ कि आपकी हेल्थ के साथ कोई खिलवाड़ ना हो, इसलिए मैं यही चाहता हूं कि एकदम अच्छे से पेपर हो, सरकार पूरी स्ट्रेटजी बनाए पहले कि कैसे क्या करना है, उसी के बाद आपका पेपर हो, नहीं तो फिर अच्छा होगा कि ना हो। ठीक है, तो जो भी अपडेट होगी नेक्स्ट उसको हम देखेंगे अगले वीडियो में पूरे प्रूफ के साथ। आज की वीडियो में बस इतना ही था, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, कोरोना से सावधान रहिएगा, बचे रहिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.